I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
सो हे गाइस, आज का ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है उन लोगों के लिए जो लोग भाई अभी नया नया aquarium में फ़िश रखना शुरू किया है, ये हॉबी में नया है, तो उन लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। क्योंकि गाइस आज तक मैं जो फेस किया, जो जो आज तक प्रॉब्लम फेस किया जिसके कारण मेरा फिश मर गया, कोई भी फिश हो जाए, मॉन्स्टर नॉर्मल कोई भी हो जाए जिसके कारण मर गया, वो सब रीज़न मैं बताऊंगा आज, आज का ये वीडियो में, वो सब का हल बताऊंगा। तो गाइस आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, वीडियो को पूरा एंड तक देखना। वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे वीडियो को एक लाइक कर देना और चैनल पर भी नहीं होते सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। चलिए गाइस आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइस हम लोग का टॉप टेन लिस्ट में पहला वाला हम लोग का जो मिस्टेक है, जो कि हम लोग aquarium में फिश रखने के बाद बहुत बार कर चुके हैं, करते भी है, जो कि है हम लोग फिल्टर को रेगुलरली हो सके तो दो तीन दिन बाद बाद ही क्लीन कर देते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि वो ब्राउनिश हो जाता है, गंदा हो जाता है, ऐसा हम लोग को लगता है। Specially top filter, top filter हम लोग रेगुलरली चेंज करते हैं। भाई फिल्टर पैड पूरा ब्राउनिश हो गया, पूरा गंदा लग रहा है, चलो चेंज कर देता हूँ, धो देता हूँ उसे अच्छा से। पर गाइस ये गलती आपको नहीं करना है। क्यों नहीं करना है? क्योंकि गाइस टॉप फिल्टर में, फिल्टर का पैड में उसमें बेनिफिशियल बैक्टीरिया रहता है जो मतलब पानी का जो अमोनिया लेवल है थोड़ा घटाता है, अगर कुछ फिश को डिजीज होता है वो क्योर करता है, इसलिए बहुत ही बेनिफिशियल बैक्टीरिया रहता है जो कि क्योर कर देता है। और आप लोग अगर रेगुलरली उसे क्लीन करेंगे तो बैक्टीरिया निकल जाएगा, फिश को डिजीज भी हो सकते हैं, इन रेयर केसेस फिश मर भी सकता है। ये गलती आपको नहीं करना है। मैं देखिए पहले पहले स्पॉन्ज फिल्टर रखा था और मैं दो दिन बाद बाद ही उसे चेंज करता था, जिसके कारण एक दो बार मेरा गोल्ड फिश मर भी चुका था, मतलब कुछ दिन जीता था उसके बाद मर जाता था। ये मैं पहले पहले करता था। तो ये है हम लोग का पहला गलती। सेकेंडली जो गलती करते हैं वो है एक बार में बहुत सारा फिश ऐड कर देते हैं, ओवर क्राउड कर देता है टैंक को। दो फीट का टैंक में हम लोग बीस गोल्ड फिश डाल दिए, क्योंकि भाई देखने में बहुत सुंदर लगता है। हम लोग का घर से भी बहुत कोई मतलब पेरेंट्स लोग बोलता होगा कि भाई छोटा मछली डालो एकदम पूरा भर्ती कर दो, देखने में बहुत खूबसूरत लगता है। पर ये गलती भी नहीं करना है। क्यों नहीं करना है? क्योंकि गाइस जितना भी छोटा मछली हो जाए पर ओवर क्राउडेड हो जाएगा तो मूवमेंट में तकलीफ हो जाएगा। देखिए मैं एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ। सपोज बहुत सारा इंसान एक जगह पे रह रहा है, तो उस जगह पे जो इंसान सबसे स्ट्रांग है, जो एकदम फूड को लेके पूरा सर्वाइव कर सकता है स्ट्रांगली, वही सिर्फ सर्वाइव करेगा उस जगह पे और बाकी कोई नहीं बचेगा। सेम फिश के लिए होता है। सपोज आप एक चम्मच खाना दिए, जो जो एकदम स्ट्रांग फिशेस है अच्छा से खाना खाएगा, पूरा छीना के खाना खाएगा, पर बाकी जो फिशेस है वो मर जाएगा। ये होता है सब मतलब ओवर क्राउड कर देता है। ये गलती बहुत कोई करता है जिसके कारण फिश मर जाता है। इवन मैं भी किया था। मैं क्या किया था, जेब्रा डैनियोस 50 पीसेस लाके एक टू फीट टैंक में छोड़ दिया था, उसके साथ मैं रखा था दस टो नियॉन टेट्रा, दस टो गोल्डफिश। ये मैं किया था एकदम पहले। इवन मेरा जो सेलर था वो भी मेरे को मिसगाइड किया था। वो बोला था तुम एक जार में दस ठो जेबरा रख सकते हो, तुम्हारा दो फीट टैंक है तो क्यों नहीं रखोगे, आराम से रखो। ये मेरे को एक सेलर ने मिसगाइड किया था, जिसके कारण मेरा जो आधा जेबरा डैनियोस है सब कोई मर गया। तो हम लोग का नेक्स्ट मिस्टेक जो है, नंबर थ्री में जो मिस्टेक है वो है हम लोग कलरिंग लाइट को ऐड करते हैं टैंक में। ब्लू कलर लाइट या फिर वायलेट कलर लाइट, ये सब हम लोग ऐड करते हैं। आप लोग बहुत कोई देखे होंगे भाई, हम लोग खुद ही करते हैं। इवन मेरे पास भी आप लोग बोलेंगे भाई तेरे पास ये है, हाँ ये गलती मैं अभी कुछ दिन पहले ही सुधरा हूँ, ये गलती मैं अभी तक करता था। देखिए कलरिंग लाइट से जो है फिश को थोड़ा दिक्कत होता है। आप लोग कौन सा लाइट यूज़ कर सकते हैं, एकदम लाइट कलर का। स्पेशली आप लोग अगर व्हाइट देंगे तो सबसे अच्छा है, इसीलिए व्हाइट लाइट आप लोग अगर यूज़ करेंगे तो वो बेस्ट होगा, इसीलिए कलरिंग लाइट यूज़ ना करने अच्छा है। हम लोग का नेक्स्ट मिस्टेक जो है, फोर नंबर जो मिस्टेक है वो है लाइट को हम लोग ऑल टाइम जला के रख देते हैं। पहला पहला aquarium लेने के बाद हम लोग लाइट जला के बैठ जाती है। आप लोग के साथ क्या, मेरे साथ भी हुआ है भाई, मेरे को अच्छा नहीं लग रहा है कुछ, चलिए aquarium के सामने बैठ जाता हूँ, फिश का मूवमेंट देखता हूँ, लाइट जला के बैठ गया, एक घंटा दो घंटा रह गया, उसके बाद थोड़ा रेस्ट लिया फिर से बैठ गया, ऐसा होता है। सो गाइस ये भी नहीं करना है। क्यों नहीं करना है, फिश को भी रेस्ट का टाइम चाहिए। आप लोग अगर लाइट जला के रखेंगे वो लोग पैनिक हो जाएगा, कंटिन्यू मूवमेंट करने लगेगा और इसलिए उन लोग का रेस्ट नहीं होगा। ये गलती हर कोई करता है, इतना मैं चैलेंज बोल सकता हूँ ये वीडियो में, हर कोई गल, ये सब जो गलती बोला इसमें से ये गलती हर कोई करता है। पहले पहले बहुत ही भाई एक्साइटमेंट रहता है, नया नया फिश कैसे मूव कर रहा है, क्या कर रहा है, ये सब देखने में, इसलिए गलती होता है। तो ये गलती भी करना ठीक नहीं है। नेक्स्ट जो गलती हम लोग करते हैं वो है हम लोग रेगुलरली फ्रिक्वेंटली फुल वाटर जो है हम लोग चेंज कर देते हैं। ये सबसे बड़ा गलती है। पहले वाला जो बोला था फिल्टर कंटिन्यू हम लोग क्लीन करते हैं, सेम गलती ये वाला है, क्योंकि वाटर में भी बेनिफिशियल बैक्टीरिया रहता है। और गाइस देखिए फुल वाटर कब चेंज करना है। सपोज मेरा जो हुआ था केस, मेरा आरटीसी जो है टैंक में वॉमिट कर दिया था, जिसके कारण दूसरा फिश फीडिंग लेना बंद कर दिया था, कुछ फिशेस मर गया। इसलिए गाइस वो होता है सबसे बड़ा दिक्कत। तब आपको फुल्ली थोड़ा सा भी पानी टैंक में नहीं रखना है, फुल्ली पूरा वाटर आप लोग को चेंज करना होगा। आपका सपोज वाटर क्लाउडी हो गया किसी कारण से, उस टाइम पे भी करना होगा। वाटर का अमोनिया लेवल बढ़ गया उस टाइम पे करना होगा। ये सब टाइम पे आपको फुल वाटर चेंज करना होगा। पर ऐसा नहीं कि भाई दो दिन बाद बाद ही करूंगा, ये नहीं है। मैं भी पहले पहले ये करता था, मेरा सेलर ही मेरे को मिसगाइड किया था, भाई तुमको हफ्ते में एक बार फुल वाटर चेंज करना होगा, तो मैं करता ही रहता था, करते ही रहता था, तो मेरा फिश भी मरते ही गया उसके कारण से। देखिए वाटर अगर आप चेंज कर रहे हैं तो फिफ्टी लास्ट बोलूँ तो एट्टी परसेंट तक चेंज कीजिए वाटर, क्योंकि नीचे बेनिफिशियल बैक्टीरिया रहता है वो सब मर जाएगा। इस अगर ये पॉइंट मैं बोल ही दिया, और एक चीज़ बोलता हूँ, आप लोग अगर वाटर चेंज कर रहे हैं तो फिल्टर क्लीन मत कीजिए, फिल्टर अगर क्लीन कर रहे हैं तो वाटर चेंज मत कीजिए, दोनों एक साथ मत कीजिए, क्योंकि दोनों में बेनिफिशियल बैक्टीरिया है, दोनों एक साथ मर गया तो भाई थोड़ा दिक्कत तो हो जाएगा। नेक्स्ट मिस्टेक जो है यूजिंग ग्रेवल्स इन aquarium, ये हर कोई करता है, नाइन्टी परसेंट लोग करता है aquarium hobby में आने के बाद कि भाई पूरा aquarium जो है पत्थर से भरा देता है, नीचे जो टैंक का बॉटम है वो पत्थर से भरा रहता है। ये सबसे बड़ा मिस्टेक है।
इसके कारण मेरा एक ऑस्कर मर गया था। क्यों? क्योंकि गाइस देखिए, मेरा जो ऑस्कर है सुबह को फीडिंग लेता था, तो मैं उस दिन थोड़ा लेट करके फीडिंग देने वाला था, पर मैं देखा मेरा ऑस्कर जो है छोटा सा एकदम ग्रेवल था, माइन्योर ग्रेवल था, उसे खा लिया था। खा के मतलब एक दो दिन बचा, उसके बाद मर गया और फीडिंग भी नहीं लिया, कुछ भी नहीं लिया। इसीलिए बेयर बटम इज़ बेस्ट. हाँ, थोड़ा पत्थर दे के सजा वजा के देखने में अच्छा लगता है टैंक पर, आपका फिश मर जाएगा, इतना मैं बोल सकता हूँ। इसीलिए ग्रेवल यूज़ ना करना सबसे अच्छा है। नेक्स्ट जो मिस्टेक है वो है ओवर फीडिंग। ओवर फीडिंग हम लोग हर कोई करते हैं aquarium hobby में नया आने के बाद, हर कोई करता है। चलिए फिश को खाना खाने में देखता हूँ, सुबह को एक बार दे दिया, दोपहर को एक बार दे दिया, रात को दे दिया, मजा आता है देखने में। पर वो क्या होता है, धीरे धीरे फिश ही मर जाएगा ओवर फीडिंग के कारण। देखिए आप लोग स्पेशली एक एग्जांपल दे रहा हूँ, रेड टेल कैटफिश को जितना भी लाइव फिश, लाइव मीट कुछ भी दे दे, जितना भी दे उतना ही खा लेगा। सुबह को पा-, आप पाँच ठो फिश दे दीजिए, छोटा छोटा पाँच ठो खा लेगा, रात को पाँच ठो खा लेगा, पर वो क्या करेगा, वॉमिट कर देगा, जो मेरे साथ हुआ था। मेरा एक्सपीरियंस से बोल रहा हूँ, मेरा जो आरटीसी है ओवरफिट करके वॉमिट कर दिया था, जिसके कारण फिश, दूसरा फिश मर गया, वो फीडिंग लेना बंद कर दिया था। ये होता है दिक्कत ओवर फीडिंग का। आरटीसी तो तब भी छोड़िए वॉमिट कर दिया, पर दूसरा कोई फिश होता तो इमीडिएट मर जाता। नेक्स्ट जो मिस्टेक है वो है not using lid in aquarium. ये भी बहुत कोई करता है, इवन मैं भी पहले करता था, अभी और नहीं। मैं क्या करता था, मैं टॉप फिल्टर लगाया था। अब आप लोग मेरा प्रीवियस वीडियो में देखे होंगे टॉप फिल्टर लगा हुआ है, लगा हुआ है, इसलिए उसमें लिड मतलब कवर नहीं है aquarium का, पर aquarium कवर नेसेसरी है, इतना दिन का एक्सपीरियंस है जो मैं समझाऊं, क्योंकि गाइस फिश जंप आउट कर जाता है। जंप आउट क्यों करता है? क्योंकि गाइस दूसरा फिश बुली करता है, उससे कुछ दिक्कत हो रहा है, ये इस कारण के लिए जंप आउट करते हैं। इसके लिए एक डिफरेंट वीडियो मैं बनाऊंगा, तो गाइस इसलिए आपको लीड यूज करना है। नेक्स्ट मिस्टेक जो है वो है aquarium हम लोग क्लीन करते हैं, डिटर्जेंट, सोप, शैम्पू कुछ भी हो जाए, ये बहुत कोई करता है भाई, पानी पूरा फेंक दिया उसके बाद ये सबसे क्लीन कर लिया, पर ये सबसे नहीं करना है क्योंकि इसमें केमिकल्स रहता है, जिसके कारण हम लोग का जो कपड़ा है बहुत जल्दी क्लीन हो जाता है। इसमें कुछ केमिकल्स रहता है, वो केमिकल्स आपका फिश को डायरेक्टली अटैक कर सकते हैं। आप जितना भी अच्छा से aquarium धो ले, पानी से धो ले, कुछ मतलब कुछ से भी धो ले, फिर भी थोड़ा सा केमिकल रह जाएगा जो आपका फिश को अटैक करेगा, मार देगा। हम लोग का लास्ट मिस्टेक जो है, जो कि हम लोग aquarium hobby में आने के बाद करते हैं कि भाई फिश के साथ थोड़ा खेलना है हम लोग को। खेलेंगे कैसे, उसको हाथ देंगे, वो मेरा हाथ के सामने घूमेगा, थोड़ा फीडिंग हाथ से कराऊंगा, ऐसा बहुत कोई करते हैं। इवन मैं भी मेरा आरटीसी को हैंड फीडिंग कराता हूँ। पर गाइस आप लोग अगर सपोज बाहर से आए, बाहर से आके सोचे भाई मेरा फिश है, चलिए मैं कैसे थोड़ा फीडिंग दे देता हूँ हाथ से, वो डर्टी हैंड से देंगे, धीरे धीरे जो है बैक्टीरिया उसमें घुसने लग जाएगा पानी में और धीरे धीरे आपका फिश को जो है मर देगी। ये, ये बहुत कोई करता है, इवन मैं भी किया हूँ। मैं बाहर से आता था, फिश को गोल्ड फिश था मेरे पास, उसके साथ खेलने में लग जाता था। इवन मेरा ऑस्कर अभी जो है ना, अगर हाथ दूँ मेरे साथ अच्छा से खेलता हूँ, मेरे को मजा आता है, पर मैं ऐसा अभी और नहीं करता कि भाई बाहर से आया और मेरा ऑस्कर को हाथ दे दिया, ऐसा नहीं करता, क्योंकि धीरे धीरे आपका फिश को ये सब चीज़ मार देता है। तो गाइस ये था हम लोग का आज का टॉप टेन मिस्टेक जो कि मैं भी आज तक किया हूँ aquarium hobby में। हर एक मिस्टेक मैं आज तक किया हूँ जिसके कारण मेरा फिश मर गया है और मैं नहीं चाहता आप लोग का फिश ये कारण से मर जाए। सो गाइस आज का वीडियो जितना हो सके शेयर कीजिए दोस्त लोग के साथ। अगर अगर थोड़ा इन्फॉर्मेशन मिल गया आज, आज का वीडियो से तो गाइस एक वीडियो का लाइक करना, लाइक के बिना कहीं मत जाना। चैनल पर और ऐसा वीडियोस देखना चाहते हो तो क्या करना होगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मैं वीडियो अपलोड करने के टाइम आप लोग को नोटिफिकेशन मिल जाए। चलिए गाइस आज की इस वीडियो को यहीं पर ही एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए good bye and thank you for watching this video.